नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर स्वास्त से जुड़ी सारी जानकारियां वैदो और एक्सपर्ट्स की सला से दी जाती हैं, क्या आप जानते हैं कीटो डाइट या कीटो जीनिक डाइट क्या होता है, इस डाइट को अपना कर कैसे हमेशा फिट रह सकते हैं, अगर नहीं तो वीडियो को पूरा जरूर दिखियेगा, बहुत सारे लोग आजकल वजन कम करने के लिए एक नई डाइट का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसे कीटो डाइट या कीटो जीनिक डाइट कहा जाता है कीटो या कीटोजीनिक डाइट आजकल बहुत लोग अपना रहे हैं खास कर इस डाइट को महिलाएं अपने आपको फिट रखने के लिए अपना रही हैं ये डाइट शरीर के फैट को बन करने में बहुत प्रभावी है इस डाइट को low carb fat diet, ketogenic diet या fat diet के नाम से भी जाना जाता है चुकि जादा carbohydrate खाना खाने से शरीर में glucose और insulin का उत्पादन होता है जिस से शरीर में fat जमा होने लगता है इसलिए इस डाइट में कम carbohydrate वाली चीजों की प्राथ मिक्ता होती है इस डाइट से liver में ketone पैदा होता है keto diet में carbohydrate का सेवन कम करके fat से उर्जा का उत्पादन किया जाता है इस process को ketosis कहा जाता है एक अच्छी keto diet में 25% प्रोटीन, 5% कार्बोहाइडरेट और 70% fat होना चाहिए keto diet में शाका हार और मांसा हार दोनों तरह की चीजे खाई जा सकती है शाका हार keto diet में पत्तिदार साग जैसे पालक और मेथी, ब्रॉकली, फूल गोभी को भी अपने diet में शामिल करना अच्छा होता है मांसा हारी keto diet में मटन, चिकन, मचली और अंडे शामिल कर सकते हैं इस diet में fat के लिए पनीर, वसायुक्त क्रीम और बटर को शामिल किया जाता है keto diet में सूरज मुखी के बीज, नारियल तेल, अखरोट और वसायुक्त सलाद, खाना फायदे मंद होता है keto diet में केला सेव और संत्रा शामिल नहीं किया जाता है आलो और जीमिकंद, जैसी सबजियों में, कार्बो हाइडरिट अधिक मात्रा में, पाई जाने के कारण, ये इस diet में शामिल नहीं किया जाता है और अनाज और चीनी का भी कम इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों, keto-genic diet से होने वाले फायदे के बारे में, जानने के लिए हमारे साथ बने रहे पहला फायदा है वजन घटाना जी हाँ दोस्तों, इस diet को लेने से शरीर उर्जा के सुरोत के रूप में फैट का इस्तेमाल करता है इस वज़े से वजन घटता है, आजकल सारे हीरो हीरोईन अपने आपको फिट रखने के लिए इस keto diet को फालो करते हैं, इस diet को लोग मानसिक एकागरता बढ़ाने के लिए भी अपनाते हैं ये diet हमारे शरीर के साथ ही साथ मस्तिस को भी उर्जा प्रदान करता है जिससे हमारी मानसिक एकागरता अच्छी होती है, क्योंकि इसमें कार्बोहाइडरेट और शुगर कम मात्रा में लिना होता है इस diet की मदद से हम पूरे दिन उर्जावान रह सकते हैं फैट का अधिक मात्रा में सेवन करने के कारण ये हमारे शरीर को उर्जा प्रदान करता है मिर्गी के इलाज में भी बहुत समय पहले से ही किटो जीनिट diet का इस्तेमाल किया जा रहा है dietitians मिर्गी रोग से पीडित मरीजों को ये diet अपनाने की सलाह देते हैं इस diet को अपनाने का सबसे बड़ा लाव ये है कि ये diet बहुत ही जादा सस्ता होता है और आसानी से मिर्गी को नियंत्रित करने में मददगार होता है इसके साथ ही ये diet अच्छे कॉलेस्ट्रोल यानि HDL के इस्तर को बढ़ाने में और खराब कॉलेस्ट्रोल यानि LDL के इस्तर को कम करने में सहायक होता है जिससे हमारा blood pressure हमेशा नियंत्रित रहता है keto diet में carbohydrate और sugar कम मात्रा में लिये जाने के कारण ये हमारे blood sugar के इस्तर को नियंत्रित रखता है और साथ ही साथ insulin के इस्तर को भी कम रखता है और diabetes जैसे गंभेर बिमारी से हमारा बचाव करता है keto diet लेने से तवचा में भी धीरे धीरे अपने आप सुधार होने लगता है और जिन लोगों को बहुत जादा कील मुहासे होते हैं उनकी तवचा की सुधार के लिए ये diet बहुत फायदी मंद होता है दोस्तो इसके अलावा keto diet की कुछ नुकसान भी है जैसे शरीर में हमेशा आइठन रहना कब्ज की समस्या हमेशा घबराहट होना कुछ समय के लिए शारीरिक छमता कम होना जैसी स्वास समस्याएं देखने को मिलती है अगर आप जानना चाहते हैं कि एक मन्थ में keto diet से कैसे वजन कम किया जाता है तो नीचे comment करके मुझे बताईए ताकि मैं वजन कम करने के लिए एक keto diet का वीडियो आपके शाथ सेयर कर सकूँ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल पेटन भी प्रेस कीजिए ताकि मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो आपको तुरंट जानकारी मिल जाए धन्यवाद